इस टाइम सभी कोचिंग्स में full syllabus mock test start हो चुके हैं और इस टाइम स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम ये आ रही है कि उनके marks नहीं आ पा रहे हैं। जब वो पहले यूनिट वाइज टेस्ट दिया करते थे तो लगभग 300, 400, 500 marks आ जाते थे और अब जब फुल syllabus आने लग गया है तो अब से marks उनके डिक्रीज कर जाते हैं। कुछ बच्चों के 150, 200 इसी तरीके से marks आ रहे हैं आ रहे हैं। तो इससे बहुत ज़्यादा एक तो मोटिवेशन भी कम होता जा रहा है। ये बातें मुझे आप लोगों के थ्रू ही पता चली हैं क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं मेरे Telegram channel से जुड़े हुए हैं, वहाँ कमेंट्स में वो अपनी अपनी प्रॉब्लम्स बताते हैं। मैं जाके पर्सनली हर बच्चे से बात करती हूँ और ज़्यादातर बच्चों की यही प्रॉब्लम निकल के आ रही है। तो आज इस वीडियो में मैं तुम्हें इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताने वाली हूँ क्योंकि मैंने खुद एक स्टूडेंट को बताया, उसके marks इंक्रीज़ किए हैं। तो दो टिप्स बताऊंगी और तुम उसे रेगुलरली फॉलो करोगे तो डेफिनेटली तुम्हारे marks स्टेप बाय स्टेप एक एक टेस्ट में इंप्रूव होते हुए तुम्हें दिखाई देंगे। Okay, so this is sameeksha daksh, MBBS second year student at government medical college. तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि वो दो टिप्स क्या हैं, ठीक है। नंबर वन, अपना मोटिव जानना है कि हम चाहते हैं क्या। हम यही तो चाहते हैं कि हमारा जो फुल syllabus है, हमारी पूरे syllabus पे नज़र बन जाए और हम स्पेशली वो टॉपिक तो पढ़ लें जिनसे हमारे क्वेश्चंस गलत होते हैं। अब ये बात हमें कैसे पता चलेगी? तुम कोई भी जो फुल syllabus mock test देकर आए हो और जब उसमें नंबर नहीं आए हैं उसकी वजह से जो परेशान हो गए हो, इसीलिए तुम यहाँ इस वीडियो को देखने आए हो, है ना। तो तुमने क्या करना है कि अब जब तुम्हारे marks उसमें कम आए थे तो तुम क्या करो, पहले उस टेस्ट की एनालिसिस करो ढंग से। अब तुमने कैसे करनी है एनालिसिस? बच्चों को जैसे ही एनालिसिस की बात बोलो तो वो सोचते हैं ओ गॉड, इसमें तो इतना टाइम वेस्ट करने वाली चीज़ है, लेकिन ऐसा नहीं है। पता है एनालिसिस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अब ये एनालिसिस तुम्हें एक दिन तक नहीं करनी है। करना क्या है तुम्हें कि जैसे अगर एक संडे को तुम्हारा टेस्ट हुआ, उसके बाद अगले संडे को अगर टेस्ट हो रहा है, एक हर हफ्ते हो रहा है टेस्ट, तो मैं तुम्हें कहूंगी कि जो बीच के छः दिन मिल रहे हैं उन छः दिनों तक एनालिसिस करो। और जो तुम्हारा टाइम है, अगर टेस्ट का अगर टाइम दो बजे से साढ़े पाँच बजे तक का टाइम है, तो वो दो बजे से साढ़े पाँच बजे तक का टाइम हर रोज का वही टाइम अपना फिक्स कर लो। अब तुम ये छह दिन तक कैसी एनालिसिस करोगे? तो दो दिन रखो बायो के लिए, दो दिन रखो फिजिक्स के लिए, दो दिन रखो केमिस्ट्री के लिए। अब ऐसा क्या करना है, तो दो दिन बायोलॉजी में क्या करोगे, सादा सिंपल बस बायोलॉजी के ही क्वेश्चन जो तुम्हारे सौ क्वेश्चन होंगे उन्हीं क्वेश्चंस को, कौन से क्वेश्चन गलत गए थे, कौन से क्वेश्चन तुमने छोड़े थे, इन दो तरीके के क्वेश्चंस को पकड़ना है, इन क्वेश्चंस के नंबर लिखने हैं और उसके बाद उनका जो टॉपिक है, जो टॉपिक जिस टॉपिक से थे वो क्वेश्चन, वही टॉपिक जाके वो पढ़ लेना है। मान लो कि तुम्हारा क्वेश्चन रेस्पिरेशन वाला जो चैप्टर है प्लांट्स में उससे गलत गया था और टॉपिक सपोज तुम्हारा टॉपिक था ग्लाइकोलिसिस और तो ग्लाइकोलिसिस से तुम्हारा गलत चला गया था, तो ग्लाइकोलिसिस जाके पढ़ लो और अगर तुम्हें ये नहीं बता पाए थे कि तुम एटीपी कितनी जनरेट होती है, क्या होता है, तो ये पहले तो वो जाके वही चीज़ पढ़ लो और उसके बाद पूरी ग्लाइकोलिसिस पढ़ लो, ताकि अगली बार तुम्हें ग्लाइकोलिसिस से क्वेश्चन आए तो वो चीज़ गलत ना कर पाओ। इस तरीके से हर टॉपिक वाइज जाके स्टडी करते रहो। इससे तुम्हें क्या होगा कि तुम पूरे syllabus पे भी तुम्हारी नज़र बनी रहेगी और तुम डायरेक्टली वही चीज़ पढ़ रहे हो जो चीज़ तुम्हारी गलत है। ऐसे ही फिजिक्स में अगर मान लो कि फिजिक्स में तुम्हारा कोई क्वेश्चन था और वो स्फीयर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा था और स्फीयर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया तुमसे आया नहीं, तो तुम क्या जा करो, अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाला जो टॉपिक है वो स्फीयर का पढ़ो जाके पहले, और फिर रॉड का भी पढ़ो, रिंग का पढ़ो, डिस्क का पढ़ो, सभी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया जाके पढ़ो। और मोमेंट ऑफ इनर्शिया पे बेस्ड तुम्हारे जो नोट्स में तुम्हारे टीचर्स ने जो पढ़ाया होगा, नोट्स होंगे, वो थ्योरी जाके पढ़ो और उसके जो क्वेश्चंस कराए होंगे उतने क्वेश्चंस जाके कर लो। इसीलिए मैं कह रही हूँ, देखो तुम लगभग वही लगभग साढ़े तीन घंटे का वक्त रोजाना अगर तुम देते हो और आराम से बस दो दिन तुम्हें बायोलॉजी करनी है, दो दिन फिजिक्स करनी है, दो दिन केमिस्ट्री करनी है, तो आराम से इस चीज़ को टाइम दो। ये चीज़ तुम्हें बहुत लॉन्ग रन में जाके देखना बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट देगी। तुम तुम्हारा तरीका जो है पढ़ने का, इस चीज़ को बदलो, क्योंकि मैंने खुद एनालिसिस वाले पार्ट पे इतना ज़्यादा टाइम दिया, मैंने खुद अपनी सेल्फ स्टडी से क्लियर किया एग्जाम, तो मैंने हमेशा इसी चीज़ पे फोकस किया है कि मेरी जो गलतियां हैं उन चीज़ों पे मैं ध्यान दूं और फिर मैं अपने टेस्ट अटेम्प्ट करूं। तो इसके लिए तुम एक सेपरेट कॉपी भी बना लेना, ठीक है, और उस पर ही इस तरीके से लिखना। Number two tip, number two tip जो है हमारी, अब देखो ये जो हमने अभी अभी देखा था इस तरीके से तो हम सिर्फ एक एक टॉपिक वाइज पढ़ पाएंगे, इससे चलो ये तो है हमारे फुल syllabus पे नजर बन गई। लेकिन नंबर टू टिप जो हमारी ये कहती है उससे हम क्या करेंगे, अपने फुल syllabus का जो कुछ पार्ट ऐसा होगा जिसको हम बहुत अच्छे से करके जाएंगे। अब हम ये कौन सा पार्ट पकड़ें कि कौन सा पार्ट अच्छे से करके जाएं, तो नंबर टू टिप में यही करना है। तुम्हें क्या करना है, अपने syllabus के सारे चैप्टर्स को, जैसे फिजिक्स के थर्टी चैप्टर्स हैं, केमिस्ट्री के भी थर्टी चैप्टर्स हैं और बायोलॉजी के थर्टी एट चैप्टर्स हैं, इन सभी चैप्टर्स को तुम क्या करो, फाइव पार्ट्स में ब्रेक कर लो। तो फिजिक्स के तुम्हें ऐसे फाइव पार्ट्स बनाओगे तो सिक्स सिक्स चैप्टर्स का सेट बनेगा, बायोलॉजी के तुम्हारे लगभग सेवन सेवन चैप्टर्स का सेट बनेगा और केमिस्ट्री के भी सिक्स सिक्स चैप्टर का सेट बनेगा। तो तुम्हें ये ध्यान रखना है, एक Mock test देने से पहले वो जो एक सेट बना है ना, वो सेट तुम्हें कंप्लीटली अच्छे तरीके से करके जाना है। क्या क्या करके जाना है उसके बारे में, उसका सारा प्रीवियस ईयर लगा के जाना है, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के क्वेश्चन करके जाने हैं, तुम्हारे क्लास के जो नोट्स थे उन नोट्स की थ्योरी बहुत अच्छे से पढ़ के जानी है, उनके जो सर ने क्वेश्चन कराए होंगे तुम्हारे वो क्वेश्चन बहुत अच्छे से करके जाने। इतना काम तुम करके जाओ कि वो पार्ट तुम्हें ये सोच के पढ़ना, इस तरीके से उसे स्ट्रॉन्ग करना, क्योंकि तुम वो फाइनल नीट एग्जाम के लिए कर रहे हो। क्योंकि ये Mock test हमारा अल्टीमेट तो है नहीं है, हमारे लिए मेन क्या है, हमारा नीट। तो इसलिए वो जो सेट बना रहे हो वो सेट इस तरीके से पढ़ के जाना कि तुम फाइनल एग्जाम के लिए मजबूत बना रहे हो, ठीक है। अब तुम इनमें चैप्टर्स अरेंज कैसे करोगे, ठीक है। तो अब इनमें चैप्टर्स अरेंज करने का क्या तरीका है, तो जैसे अगर मैंने कहा फिजिक्स के छह चैप्टर थे तुमने सेट करे हैं, तो छह चैप्टर के छह के छह चैप्टर बड़े चैप्टर मत रखना, क्योंकि फिर वो तुम पूरे नहीं कर पाओगे। तो तुम्हें क्या करना है, वो छह चैप्टर अपने अकॉर्डिंग सेट करने हैं। कैसे करोगे, जैसे कि अगर तुमने इलेक्ट्रिक फील्ड वाला चैप्टर है और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वाला चैप्टर है, तो ये दो चैप्टर रख लिए, फिर उसके साथ अगर तुमने करंट इलेक्ट्रिसिटी रख लिया तो ये तीनों तुमने बड़े चैप्टर रख रखे हैं। अब इसके साथ तीन और चैप्टर रखोगे तो वो बहुत छोटे छोटे चैप्टर रखना, जैसे ई एम वेव्स रख लो, जैसे कि तुम एटम्स वाला रख लो, न्यूक्लियाई रख लो, जिससे क्या है कि वो छोटे छोटे चैप्टर्स हो गए, वो एक एक दिन में कवर हो जाते हैं, है ना। अगर आपने एक बार पढ़ रखा है और नहीं भी पढ़ रखा है तो तुम किसी का वन शॉट भी देखोगे ना तो उससे भी कवर हो जाता है। हमने बड़े चैप्टर रखे और उनके साथ छोटे चैप्टर्स रखे हैं। अब ये छोटे चैप्टर्स का मतलब ये है कि जो चैप्टर तुम्हें कवर करने में कम टाइम लगता हो। ये हर बच्चे की अलग इंटेंसिटी होती है, हर बच्चे की अलग एबिलिटी होती है कि वो किसी चैप्टर को कितनी देर में कवर कर पाता है, ठीक है। तो ये चीज़ तुम खुद अपने अकॉर्डिंग बनाओ कि फिजिक्स में ऐसे कौन से कौन से चैप्टर्स हैं जिनको पढ़ने में तुम्हें ज़्यादा टाइम लगता है और जिनको करने रिवाइज करने में कम टाइम लगता है। क्योंकि देखो मैं ये मान के चल रही हूँ कि तुम पूरा सिलेबस तो पढ़ के चुके हो, अब तुम्हारा काम क्या है, उसको रिवाइज करना, उस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, यही सब, ठीक है। तो इसी तरीके से अपनी केमिस्ट्री में भी डिवाइड करो। अगर केमिस्ट्री में जैसे सपोज तुम जीओसी उठा रहे हो, तुमने सोचा कि मैं जीओसी करके जाऊंगा इस टेस्ट से पहले, तो जीओसी वन जो वाला जो पार्ट है अपना, जीओसी करके जा रहे हो, अगर तुम जीओसी के तुमने दो चैप्टर्स हैं उनको उठा लिया, तो उसके साथ आप छोटे चैप्टर्स उठा लो, जैसे बायोमोलिक्यूल्स हो गया, पॉलीमर हो गया, केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ हो गया, ये चैप्टर्स जल्दी कवर हो जाते हैं क्योंकि इनसे भी एक एक क्वेश्चन आना तो पक्का है, तो एटलीस्ट इनके क्वेश्चन गलत ना करके आओ, तो इतना पार्ट हम मजबूत करके जाएंगे। ओके, तो बस ये जो दो टिप्स हैं इनको लिख लेना, इनको ही अच्छे तरीके से फॉलो करना। हर टेस्ट के बाद तुम्हारे ज़रूर marks इंक्रीज होते दिखाएंगे, हर टेस्ट के बाद तुम्हारे 100 से 150 नंबर इंक्रीज करेंगे। तुम अगर 150 नंबर पे हो ना तो तुम्हारे 300, फिर 400, फिर 500, फिर 600, डेफिनेटली इस तरीके से marks आएंगे। लेकिन अगर तुम इनको प्रॉपरली रेगुलरली फॉलो करोगे तो ठीक है। फिर भी अगर तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम होती है अपनी नीट की प्रिपरेशन से लेकर, तो तुम मेरे Telegram channel को ज्वाइन करो, वहां पर हर मैसेज में जो कमेंट सेक्शन है उसमें जाके अपना मैसेज भी लिखोगे, मैं आके तुम्हें पर्सनली मैसेज करूंगी, तुमसे पर्सनली बात करूंगी, तुम्हारी जो भी प्रॉब्लम है। ओके, तो अब मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, बिल्कुल भी अकेला मत समझना। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आने वाले टाइम में मैं तुम्हारी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस यहाँ लेकर आती रहूंगी और तुम अपनी प्रॉब्लम्स मुझसे मेरे Telegram channel पर पूछ सकते हो, मैं पर्सनली आके तुम्हें बताऊंगी। Okay, thank you.